नमस्कार, मैं डॉक्टर गोपाल लोहिया, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताने वाला हूँ hair falling रोकने के लिए टेन क्विक tips, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस है, बहुत लंबे चौड़े भी वीडियोस रहते हैं, कभी-कभी समय नहीं रहता है, हम हमें शॉर्ट में कुछ तो चाहिए रहता है कि जो हमें बहुत ही यूज़फुल हो, तो आज वही मेरी कोशिश है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला टिप है स्ट्रेस फ्री लाइफ। आज मैं कितने सालों से देखते आया हूँ कि लोगों के लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है। बच्चों को पढ़ाई का स्ट्रेस है, बड़ों को पैसे कमाने का स्ट्रेस है, रिलेशनशिप का स्ट्रेस है, फिर सोशल मीडिया का स्ट्रेस है और सर्विस को लेके स्ट्रेस है, बहुत सारे अनगिनत स्ट्रेस है। मेडिटेशन ये एक बहुत अच्छा तरीका है इसमें से बाहर निकलने के लिए। टिप नंबर टू, हमारे डाइट में बहुत सी डेफिशिएंसीज होती है। हम लोग डाइट के ऊपर कभी नहीं ध्यान देते, हम लोग ज़्यादा करके टेस्ट के ऊपर ध्यान देते हैं कि फूड टेस्टी कैसे बनाया जाए, फूड न्यूट्रिशियस कैसे बनाया जाए, हमें वो देखना है। तो इसकी वजह से क्या होता है, ओवर कुक होने की वजह से आयरन कम हो जाता है, फोलिक एसिड ख़त्म हो जाता है, तो वो ध्यान दीजिए और न्यूट्रिशियस डाइट लीजिए, रॉ खाना खाइए, थोड़ा बहुत वेजिटेबल्स लीजिए सभी तरह के। प्रोटीन की मात्रा बहुत अच्छी तरह जानी चाहिए, जो कि बहुत से वेजिटेरियंस में काफ़ी कम पाया जाता है। और बाल बनते हैं प्रोटीन से, प्रोटीन ही कम रहेगा तो बाल तो गए। फिर हम लोग को ये भी एक आदत है कि हम लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड खाते हैं, तो स्पाइसी खाना कम करना चाहिए। हीट बढ़ने से भी बाल के रूट्स लूज़ होके निकल जाते हैं। थर्ड टिप है, हम लोग एक्सरसाइज के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। हम हमारा काम ही ज़्यादा प्रिय है और सोशल मीडिया उससे भी ज़्यादा प्रिय है। तो ये दोनों करते करते हमें हमारे खुद के लिए तो समय मिलता ही नहीं है और हम एक्सरसाइज ही भूल जाते हैं। तो प्रॉपर एक्सरसाइज रोज़ का forty minutes to one hour essential है। तो इससे हमारे बॉडी में जो इम्प्योरिटीज़ रहती है वो स्वेट में से निकल जाती है, पसीने में से सब।
फोर्थ टिप है।
एडेक्वेट स्लीप, हमें बहुत अच्छी नींद की ज़रूरत होती है ये आठ घंटे के लिए। तो उसके लिए थोड़ा सोशल मीडिया को दूर कर दीजिए और काम का स्ट्रेस कम करिए और आराम से सोइए, तो रीजनरेशन ऑफ हेयर्स में काफ़ी हेल्प होती है। फिफ्थ टिप, अगर आपके स्कैल्प में कुछ इन्फेक्शन है, इचिंग है, डैंड्रफ है, तो उसका आप मेडिकल ट्रीटमेंट करिए। अगर आपको ध्यान में नहीं आ रहा है क्या करना है, क्योंकि इन्फेक्शन अगर है तो उसे जल्दी से जल्दी कंट्रोल कर लेना चाहिए बिफोर आपके सब बाल चले जाए। नेक्स्ट सिक्स्थ टिप है, कुछ कुछ मेडिसिन से भी बाल गिरते हैं। तो जब आप वो मेडिसिन लेने वाले होते हो तो उसके साथ साथ हेयर फॉलिंग कंट्रोल करने की भी दवाई शुरू करना चाहिए। जैसे कोई एंटी कैंसर मेडिसिन चल रही है, या बहुत सारे एंटीबायोटिक्स आप ले रहे हो, या फिर रेडिएशन को एक्सपोज हो रहे हो आप, रेडिएशंस वो भी कैंसर के बाद ट्रीटमेंट होती है तभी भी बाल चले जाते हैं, या आर्थराइटिस की या डिप्रेशन की मेडिसिन से भी, कुछ मेडिसिन से भी बाल गिरते हैं। तो आपको वो ध्यान रखना चाहिए कि साथ में आप आ, कुछ सप्लीमेंट्स ऐसा भी ले ताकि आपका हेयर फॉलिंग कम हो। फिर सर्टन हेयर ट्रीटमेंट्स की जो आज की फैशन चल रही है, सबको लगता है कि मेरे बाल घने हो, लंबे हो, स्ट्रेट हो, शाइनिंग हो, कलरफुल हो, लेकिन आ, कोई ये नहीं चाहता कि जैसे मेरे बाल जैसे भी है I like them, ऐसा कोई नहीं चाहता। सब चाहते हैं, फिर उसको वो ट्रीटमेंट आ जाती है, कलरिंग करते हैं, स्ट्रेटनिंग करते हैं और न जाने क्या क्या ट्रीटमेंट्स होती है, और शैम्पूज़ भी बहुत सारे यूज़ हो जाते हैं एक्स्ट्रा के, प्लस पोल्यूशन तो है ही है। तो all these hazards affects your hair. तो जितना भी आप उनसे दूर रहेंगे उतना अच्छा है। एट्थ पॉइंट है मेडिकल कंडीशंस। जैसे मेडिकल कंडीशन प्रेगनेंसी है तो प्रेगनेंसी, चाइल्ड बर्थ, लैक्टेशन, इसमें बाल जाना ही जाना है आपके। तो आपको बहुत अच्छे से सप्लीमेंट्स लेना चाहिए प्रोटीन्स एंड मिनरल्स के और विटामिन्स के। फिर और प्यूबर्टी है, मेनोपॉज है, इस पीसीओडी है, इसमें भी हार्मोनल चेंजेस होते हैं और प्राय हेयर फॉलिंग होता है, हाइपोथायराइड में हेयर फॉलिंग होता है। तो ऑल this medical conditions आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाके ट्रीटमेंट लेना चाहिए। उनका यूट्यूब ऑनलाइन ऐसे कुछ भी नहीं देखना चाहिए, ये मेरी सलाह है। वैसे भी जो भी यूट्यूब में हम लोग बताते रहते हैं, you first confirm with your physician and then only you proceed with this treatment. Ninth point, जब भी आपको पता चले कि मेरे बाल गिर रहे हैं तो बिगिनिंग से ही ट्रीटमेंट शुरू करें। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हाँ थोड़े थोड़े गिर रहे, थोड़े थोड़े गिर रहे, बहुत जब बहुत थिनिंग हो जाता है हेयर का तब वो आते हैं, then it's too late. तब बहुत आ, समय भी लग जाता है और उतना इफ़ेक्ट भी नहीं आता है। मेल्स में तो एक बार बाल गए तो बहुत पॉसिबिलिटी कम होती है, इसलिए तुरंत चालू करिए ट्रीटमेंट। और जिन लोगों में हेरिडिटरी टेंडेंसी है, जिनके फादर के या ग्रैंडफादर के बाल चले गए हैं, उन लोगों ने जल्दी ही ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। अपने डाइट पे, अपने लाइफस्टाइल पे ध्यान देना चाहिए। और BachFlower में बहुत अच्छे मेडिसिन है, मैंने इसके वीडियोस बनाई हुई है, आप वो देख लीजिए। अगर स्टार्टिंग से कुछ BachFlower मेडिसिन लेते हैं तो आपका जो ये बाल जाने का जो अर्ली पीरियड है वो थोड़ा डिले हो जाता है। तो they are very effective medicine. Tenth point है प्रॉपर सप्लीमेंट्स। प्रॉपर सप्लीमेंट्स का बहुत बड़ा रोल है हेयर फॉलिंग प्रिवेंट करने में। प्रॉपर सप्लीमेंट्स मतलब क्या, आपके बालों के लिए विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स इसकी ज़रूरत होती है। आप अगर नेचुरल डाइट में से वो नहीं ले पा रहे हो तो आपको एक अच्छा सा बी कॉम्प्लेक्स का मेडिसिन लेना चाहिए, साथ में उसमें मिनरल्स भी हो, विटामिन ई और विटामिन डी भी लेना चाहिए। वो अलग-अलग लिया तो ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि हर एक के डोजेज़ अलग-अलग है। तो आप मिनरल्स और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स एक साथ ले सकते हो, विटामिन ई और विटामिन डी अलग से ले सकते हो। फिर प्रोटीन्स भी लेना है आपको, प्रोटीन्स की भी कुछ सप्लीमेंट्स आती है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो दिया हुआ है, क्योंकि बहुत सारा है सप्लीमेंट्स में, मैंने नाम भी बताए, तो please you refer that video. और ये थी ten tips. Hope all this helps you. Thank you very much.